आप कोई भी social media handle उठा के देख लीजिए, सब पर कोरियन ब्यूटी प्रोडक्ट्स की भरमार है। जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज की वीडियो में। और आज की जो वीडियो है वो है snail mucin essence review video. आपने काफी बार पूछा है कि मैम ये snail mucin का आजकल पूरा चल रहा है, क्या ये वाकई में स्किन पर उतना ही ज्यादा बेनिफिट देता है जितना कि दिखाया जा रहा है, और क्या बहुत जरूरी है, हमें जरूर खरीदना चाहिए या जरूर अपनी स्किन पर लगाना चाहिए। तो आज पूरा रिव्यू आपको देने वाली हूँ कि किस तरीके से ये काम करता है हमारी स्किन के ऊपर, साथ ही साथ आपको इसको परचेज करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। पूरी डिटेल वीडियो आपको मिलने वाली है, तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। लेकिन अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर लीजिएगा। हेल्थ और स्किन से रिलेटेड वीडियो आपको इसी चैनल पे मिलती है। ऑल्सो बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलें, क्योंकि जब भी मैं कोई नई वीडियो पोस्ट करूंगी इसकी नोटिफिकेशन आपके मोबाइल स्क्रीन पर आ जाए। दोस्तों आजकल आप कोई भी social media handle उठा के देख लीजिए, सब पर कोरियन ब्यूटी प्रोडक्ट्स की भरमार है। और सबसे ज़्यादा जो हाइप मैंने देखी है वो देखी है snail mucin essence की। तो भाई ये मेरे पास भी है, आप देख सकते हैं, और ये मेरी सेकंड बॉटल है। इसकी फर्स्ट बॉटल मैं बिल्कुल ख़त्म कर चुकी हूँ क्योंकि इसके रिजल्ट्स मुझे अच्छे लगे। आप सोचेंगे कि मैम ने पहले ही जवाब दे दिया अच्छे लगे, लेकिन इसके बारे में काफ़ी सारी चीज़ें आपको जाननी ज़रूरी है अगर आप इसको यूज़ करने की सोच रहे हैं तो। मेरे सर्कल में या जितने भी डर्मेटोलॉजिस्ट या कॉस्मेटिक्स को मैं जानती हूँ वो सभी इसको अपने रूटीन में यूज़ किए हुए हैं, अच्छे से इस्तेमाल कर रहे हैं और कह रहे हैं कि हमारी स्किन पे अच्छे रिजल्ट्स हैं। कुछ लोगों की स्किन पर ये बिल्कुल भी काम नहीं कर पाया क्योंकि उनको सूट नहीं किया और ना ही कोई रिजल्ट्स उनके स्किन पर दिखाई दिए। मैं बताऊंगी क्यों, पर सबसे पहले बात करते हैं कि जो snail mucin की हम लोग बात कर रहे हैं ये किस तरीके से प्रोसेस किया जाता है और उसको कैसे बनाया जाता है। जैसे कि नाम से ही आपको पता चल रहा है snail mucin, स्नेल के म्यूकस से बनाया जाता है। ये किया किस तरीके से जाता है कि स्नेल को, बहुत सारे स्नेल होते हैं, उनको अंधेरे कमरे में जाली पर छोड़ दिया जाता है। धीरे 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 वो अपना म्यूकस सिक्रेट करते हैं। उसके बाद उन्हीं स्नेल को खेतों में चरने के लिए छोड़ दिया जाता है और जो जाली में जितना भी म्यूकस है उसको प्रोसेस करके प्रोडक्ट्स में तब्दील किया जाता है, चाहे वो हमारे सीरम हो, चाहे क्रीम्स हो या अन्य प्रोडक्ट्स। तो इसके अंदर है 96.3% स्नेल सिक्रेशन फिल्ट्रेट। आइए जानते हैं और क्या-क्या बेनिफिट मिल रहा है और क्या-क्या एक्टिव इंग्रेडिएंट्स इसके अंदर मौजूद है और क्यों ये हमारी स्किन के लिए इतना अच्छा सा। तो इसके अंदर है peptides, hyaluronic acid, copper peptide, glycolic antioxidants और कई सारे तत्वों से मिलकर बना है ये एसेंस। अगर देखा जाए तो ये सारे ही जितने भी मैंने इंग्रेडिएंट्स आपको बताए आपके सुने सुनाए हैं और आप सभी जानते हैं कि ये कहीं ना कहीं हमारे स्किन को बहुत ज़्यादा बेनिफिट देते हैं, जैसे कि स्किन बैरियर को रिपेयर करना, इलास्टिसिटी को इम्प्रूव करना, रिंकल्स को कम करना, टेक्सचर को इम्प्रूव करना वगैरह वगैरह। इन सारी चीज़ों में काम करता है और यही रीज़न है कि डॉक्टर इसको बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। अब मैं आपको इसका टेक्सचर भी दिखाना चाहूँगी, आप देख के थोड़ा सा आइडिया लगा सकते हैं।
ये देखिए, बिल्कुल एक ऐसा होता है जेली टाइप का, और जब आप इसको स्किन पर लगाते हैं तो आप देख सकते हैं क्योंकि ये एक म्यूकस है तो इस तरीके से इसमें पूरा एक रेशा सा बनता है, ठीक है। तो ये इसका टेक्सचर है, लेकिन स्किन पर जब आप इसको पूरे को अप्लाई करते हैं स्किन पर गायब हो जाता है, लेकिन एक अच्छा सा हाइड्रेशन छोड़ के जाता है आपकी स्किन पे। ज्यादातर लोगों पर इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं देखा गया है, बट मैं एक चीज बोलती हूँ कि जब भी कोई नई चीज आप अपने रूटीन में ऐड कर रहे हैं, पैच टेस्ट जरूर करें, क्योंकि पता नहीं किसकी स्किन किस चीज के लिए एलर्जिक है और किसको किससे क्या प्रॉब्लम हो जाए, तो पैच टेस्ट जरूर करना चाहिए। ऑल्सो कुछ लोग कह रहे थे, अभी रिसेंटली एक वीडियो वायरल हुई थी जिसमें कहा गया था कि स्नेल को मार दिया जाता है इस म्यूकस को बनाते हुए। ऐसा नहीं है। मैं आपको एक प्रोसेस समझाती हूँ। जिस तरीके से एक मकड़ी जाला बुनती है, आपने देखा है एक सलाइवा निकलता रहता है और वो उससे पूरा जाला बना देती है। इसका मतलब ये तो नहीं कि जाला बुनते बुनते मकड़ी मर जाती है, है ना। उसी तरीके जो स्नेल है उनका सिर्फ म्यूकस यूज किया जाता है, एक जाली पर उनको रेंगने के लिए छोड़ दिया जाता है, धीरे धीरे म्यूकस वो सिक्रेट करते जाते हैं, उसके बाद उनको वापस से खाने के लिए छोड़ दिया जाता है खेतों के अंदर, तो इससे उनकी मौत नहीं होती है। ये एक फेक रील थी जो आपको दिखाई गई, ताकि जो भी हो, जो भी रीजन था इस रील को बनाने का, मुझे नहीं पता कि क्या ही दिखाना चाहता था बनाने वाला, बट बहरहाल इस तरह की कोई भी तरीका इस एसेंस को बनाने के लिए यूज नहीं किया जाता है। अब सवाल ये उठता है कि आपने इतनी तारीफ कर दी मैम, तो क्या हम इसको परचेस कर ले, बहुत जरूरी है। देखिए ये प्रोडक्ट अगर मैं ये कहूँ कि नहीं बहुत जरूरी है, इसके बिना आपका स्किन केयर हो ही नहीं सकता, तो वो बात गलत होगी।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
हाँ, अगर आप अपने स्किन केयर में कोई अच्छी चीज ऐड करने की सोच रहे हैं, आपको लगता है कि आपकी एज अब इतनी है कि आपको पेप्टाइड्स ऐड कर देना चाहिए, आपको थोड़ा ग्लो चाहिए, हाइलुरोनिक एसिड ऐड करना है, आपको एक्सफोलिएशन करनी है, ग्लाइकोलिक एसिड यूज करना है, अगर ये सारी चीजें आप सोच रहे हैं तो उसको सोचते हुए आप इसको अपने स्किन केयर में ऐड कर सकते हैं, क्योंकि प्राइस इसके काफी अच्छे हैं। मुझे नहीं लगता कि हर किसी की पॉकेट में फिट बैठ पाएगा, लेकिन अगर आप सोच रहे हैं एक अच्छे ऑप्शन के लिए, आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। अगेन पैच टेस्ट जरूर कर लीजिएगा। एक और बात बताना चाहूंगी आपको, अगर आपकी स्किन पर पिगमेंटेशन है, किसी तरह की डलनेस है, डार्क स्पॉट्स है, पैचेस हैं, मिलाजमा है या कोई भी अदर आपको इश्यूज चल रहे हैं, उसमें ये अकेला काम नहीं कर सकता। आपको कोई ना कोई एक्टिव इंग्रेडिएंट अपने डॉक्टर से पूछकर ऐड करना होगा। ये अकेला उन चीजों पर काम नहीं करता है। अगेन मैं कहना चाहूंगी, बहुत अच्छा प्रोडक्ट है, मैं भी यूज कर रही हूँ, अदर डॉक्टर्स को भी यूज करते हुए देखा है, लेकिन अगर मैं कहूँ कि इसके बिना आपकी स्किन काम नहीं कर सकती, नहीं रह पाएगी, तो ये बात गलत होगी। अगेन आप एक अच्छा प्रोडक्ट ऐड करना चाहते हैं तो आप इसको यूज कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ कि मैं अपनी बात बड़े अच्छे से आपको समझा पाई होंगी और आपको एक अच्छा रिव्यू मिला होगा, आपके काम भी आएगा। शायद आप में से कुछ लोग इसको खरीदने की सोच रहे होंगे तो आपको पता चल गया होगा कि आपको परचेस करना चाहिए या नहीं करना चाहिए।
अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो एक प्यारा सा कमेंट करके जरूर जाएगा। जो सबसे प्यारा कमेंट होगा उनको मेरी तरफ से मिलेगा प्यारा सा गिव अवे। साथ ही साथ अपनी फैमिली, फ्रेंड्स, ग्रुप सब में शेयर कर दीजिए, क्योंकि ये वीडियो सबके लिए इंपॉर्टेंट होने वाली है। मैं मिलती हूँ आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए, जबरदस्त रहिए। Be healthy, be holistic. जय हिंद।